Good morning dear students. देखिए हम डिस्कस कर रहे हैं IUPAC नोमेनक्लेचर और हमने अभी तक कंप्लीट किया है IUPAC नोमेनक्लेचर ऑफ एल्केन्स, यानी कि जिसमें क्या है, सिंगल बॉन्ड है। और आज हमने टॉपिक लिया है IUPAC nomenclature of compounds containing double bonds and triple bonds, that is alkenes और एल्काइंस के लिए। Myself doctor Tejpal Singh, assistant professor in Pataliputra university Patna. तो जैसे बच्चों हमने कुछ रूल्स डिस्कस किए थे एल्केन्स के, वैसे ही हम आज रूल्स डिस्कस करेंगे एल्कीन्स और एल्काइंस में। यानी कुछ स्पेशल रूल्स होते हैं जिसके थ्रू हम कंपाउंड्स का IUPAC नोमेनक्लेचर को मेंशन करते हैं। पहला रूल क्या है, सेलेक्ट करना। देखिए, select the longest continuous chain of carbon of carbon atoms containing multiple bonds, multiple bonds. और मल्टीपल बॉन्ड्स में क्या है बच्चों, डबल और ट्रिपल बॉन्ड, डबल और ट्रिपल बॉन्ड। मतलब कार्बन एटम्स की हमको ऐसी चेन लेनी है जो क्या हो, कंटिन्यूस हो, और जिसमें क्या होना चाहिए, डबल और ट्रिपल बॉन्ड। उसी हिसाब से हम नेमिंग करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं बच्चों। देखिए C H three, C H two, C H two, C H, double bond C H two, देखिए C H two, C H three. अगर मान लिया इस टाइप का कोई कार्बन मतलब कंपाउंड्स है डबल बॉन्ड्स का, तो देखिए बच्चों इसमें क्या करते हैं, अगर हम इसकी नेमिंग की बात करें तो देखिए क्या है, अगर हम स्ट्रेट चेन लेते हैं, देखिए देखिए अगर इस टाइप से ले सकते हैं, ये कितने कार्बन एटम्स की है, देखिए one two three four और देखिए फाइव, देखिए इस टाइप की हो सकती है। और देखिए, और हम इस टाइप से कर सकते हैं। देखिए C H three, C H two, C H two, C H double bond C H two और C H two C H three. देखिए हम इसको इस टाइप से भी लिख सकते हैं। देखिए ये देखो बच्चों, अब इसमें नेमिंग की बात करते हैं तो नेमिंग देखिए वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव, फाइव कार्बन एटम्स की। तो हमने क्या कहा है, देखिए longest continuous chain of carbon atoms, जिसमें क्या हो, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड हो। हमको नेमिंग कहाँ से करनी, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड से। तो ये वाला बच्चों क्या है, ये रॉन्ग मेथड है, इस टाइप से नहीं करना है, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड क्या हो गया, साइड में आ गया है। हमको डबल बॉन्ड क्या लेना है, मेन चेन में लेना है। तो मेन चेन में क्या देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, ये क्या है, ये राइट मेथड बच्चों। तो इससे क्या निकल कर आया है, देखिए जो लॉन्गेस्ट चेन है या जो चेन है वो लॉन्गेस्ट हो भी सकती है और लॉन्गेस्ट नहीं भी हो सकती है। यानी कि हम कह सकते हैं, देखिए अगर इसमें नोट बनाए, देखिए यानी कि सेलेक्टेड चेन, सेलेक्टेड चेन में और may not be, may not be the longest, longest अगर हो भी सकती है, देखिए may not be the longest but it must contain double और ट्रिपल बॉन्ड, डबल और ट्रिपल बॉन्ड। बच्चों चेन कैसी होनी चाहिए, जो डबल बॉन्ड और क्या है, ट्रिपल बॉन्ड आए। तो यहाँ देखिए दोनों सेम कार्बन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें यह हमको कंसिडर किधर से करना है, जिधर से डबल बॉन्ड रहता है, जिधर से क्या हो, डबल बॉन्ड हो। देखिए और अगर हम इसको थोड़ा एक्सपेंड करें, इसी को देखिए C H two C H three, देखिए C H two C H three, देखिए तो आप देखेंगे, देखिए तो ये नंबरिंग हो जाएगी, देखिए सिक्स कार्बन की, देखिए सिक्स कार्बन चेन देखिए, और यहाँ नंबरिंग कितनी हो जाएगी, देखिए one two three four five, five carbon देखिए। तो इस केस में क्या कंसिडर करेंगे, ये वाली नंबरिंग, क्योंकि यहाँ कहाँ से स्टार्ट है, ये डबल बॉन्ड से स्टार्ट है। तो इससे ये निकल कर आया जो चेन है, जो हमारी कंपाउंड्स की चेन है मतलब श्रृंखला है, वो लॉन्गेस्ट हो भी सकती है और लॉन्गेस्ट नहीं भी हो सकती है, लेकिन what it must contain double and triple bonds, जो भी कंपाउंड में बॉन्ड है उधर से हम नंबरिंग करेंगे। तो this is the best method because it is start from the double bond. और ये किसकी है, फाइव कार्बन की। ये पहला रूल है बच्चों एल्किन और एल्काइंस का। दूसरा रूल देखते हैं, देखिए दूसरे रूल में क्या है बच्चों, देखिए हमने एल्केन्स में स्टडी किया था, जो पहले लेक्चर कवर किए हैं। देखिए एल्केन्स है तो हमने क्या लिखा था, एन, यानी कि प्राइमरी सफिक्स क्या है, एन। और लेकिन अब हम बात कर रहे हैं किसी डबल बॉन्ड की और ट्रिपल बॉन्ड की। एल्केन्स मीन्स सिंगल बॉन्ड और डबल बॉन्ड है तो एल्कीन्स, और एल्कीन्स में क्या लगाएंगे, ईन, ई एन ई, ईन। और देखिए ट्रिपल बॉन्ड है तो एल्काइंस, और उसमें क्या लगाएंगे, देखिए आइन, आइन। ये हमारी क्या है, प्राइमरी सफिक्स। अगर डबल बॉन्ड है तो ईन और ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन। ये बच्चे दूसरा रूल्स है, मतलब एल्किन और एल्काइन में क्या लगाते हैं, ईन और आइन, जो क्या काम करते हैं, प्राइमरी सफिक्स का। ये सब क्या है, प्राइमरी सफिक्स, प्राइमरी सफिक्स। अब देखिए डिस्कस करते हैं हम अगला रूल, थर्ड रूल्स का। देखिए अगर डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है, तो हमने कहा था नेमिंग कहाँ से स्टार्ट करते हैं, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड से। और डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड को क्या नेम देते हैं, लोएस्ट नंबर। लोएस्ट नंबर देखिए कम से कम नंबर देते हैं, लोएस्ट नंबर किसको, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखिए C H three C H double bond C H C H two C H two C H three. देखिए एक एग्जाम्पल ये है, देखिए इसको दो तरह से देख सकते हैं बच्चों। सी एच थ्री देखिए यही C H double bond C H C H two C H two C H three, देखिए सेम कंपाउंड्स है। नेमिंग दो टाइप भी दे सकते हैं। देखिए one two three four five six, और देखिए अगर हम इधर से स्टार्ट करते हैं तो one two three four five six. देखिए और बच्चों हमारा रूल क्या कहता है, जिधर से क्या आएगा लोएस्ट नंबर, उधर से हम नेमिंग स्टार्ट करेंगे। देखिए तो इधर से स्टार्ट करते हैं हम लोएस्ट नंबर डबल बॉन्ड की, कितने पर आ फोर पोजीशन पर। तो फोर पे क्या है बच्चों यहाँ इन, और यहाँ इन कितने पर है, टू पर। देखिए टू पे इन है। तो वेस्ट नंबरिंग कौन सी करेंगे हम, तो वेस्ट नंबरिंग होगी देखिए इसमें ये वाला मेथड, ये, और ये कैसा है, ये रॉन्ग है, रॉन्ग मेथड। अगर बात करते हैं IUPAC नेम की, तो देखिए IUPAC नेम क्या है, कितने मेंबर का है, one two three four five six. Six मतलब वर्ड रूट क्या है इसका, हेक्स। देखिए हेक्स, और कैसा है सफिक्स है, इन, प्राइमरी सफिक्स क्या है, इन। तो क्या लगेगा बच्चों देखो टू पे क्या है, इन, इन। तो क्या हो जाएगा हमारा ये नेम क्या हो जाएगा, IUPAC नेम, देखिए हेक्स टू इन। देखिए और इसका करेंगे हम जो गलत वाला है, इसके अंदर देखिए हेक्स फोर इन, देखिए जो कि क्या है, रॉन्ग है। देखिए और ये क्या है, राइट है, राइट मेथड बच्चों। तो हमें नंबरिंग कैसे स्टार्ट करनी है, जहां पर डबल या ट्रिपल यानी मल्टी बॉन्ड की पोजीशन क्या हो, लोएस्ट रहे। तो इस केस में इधर से स्टार्ट करेंगे तो टू पर आएगा, और इधर से स्टार्ट करेंगे राइट साइड से तो फोर पर आएगा। तो वेस्ट कौन सा लोएस्ट में, ये टू इन, टू इन। देखिए तो कौन सा सही है हमारा IUPAC name, hex two ene. तो ये वाला क्या है, रॉन्ग है। और बच्चों देखते हैं, देखिए इसको जो ये हमारा हेक्स टू इन है अलग अलग बुक में कई टाइप से लिखा जाता है।
देखिए हेक्स टू इन फर्स्ट, कुछ लिखते हैं टू हेक्सिन, देखिए सेकंड टाइप, और किसी में लिखा जाता है देखिए हेक्सिन टू, देखिए टू। तो ये मेथड आपको जनरली मिलेगा देखने, जो सही माना जाता है। लेकिन जो 19 हम बता रहे हैं, हम कौन से स्टार्ट कर रहे हैं, 1993 का IUPAC कन्वेंशन, IUPAC कन्वेंशन। तो 1993 का IUPAC कन्वेंशन कहता है जो हमारा सफिक्स है, और सफिक्स क्या है, प्राइमरी सफिक्स टू पे, तो प्राइमरी सफिक्स से ठीक पहले क्या लगाते हैं, उसकी पोजीशन को डिनोट करते हैं उसके न्यूमेरिक्स फॉर्म में। तो न्यूमेरिक फॉर्म क्या है, टू है। तो कौन सा बेस्ट मेथड है, ये वाला देखिए, ये हेक्स टू इन बच्चों, ये हेक्स टू इन, क्योंकि इन की पोजीशन क्या है, टू है, तो इसको भी हमने मेंशन कर दिया है कि इन की पोजीशन क्या है, टू है, और वर्ड रूट कितना अच्छा है, तो hex two ene, this is the most appropriate methods for writing the IUPAC name of these compound according to 1993 IUPAC convention. तो बच्चों अगर ऐसा आता है तो इस टाइप से हम इसको मेंशन करते हैं। और देखिए, और हम देखते हैं जो अगला रूल्स है इसका, किसी किसी कंपाउंड्स में दो या दो से ज़्यादा डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, जैसे हमने एल्केन्स में भी देखा था कि अलग दो टाइप के साइड ग्रुप्स लगे हुए हैं सेम टाइप के। अगर देखिए टू और मोर देन टू क्या है, डबल बॉन्ड और क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड्स हैं। तो क्या करते हैं इसमें देखिए, अगर डबल बॉन्ड है, देखिए अगर टू डबल बॉन्ड्स हैं, टू डबल बॉन्ड्स हैं बच्चों, टू डबल बॉन्ड देखिए, तो कैसे एक्सप्लेन करते हैं देखिए, तो इसको लिखते हैं डाई इन, देखिए डाई इन, और अगर क्या है तीन है, देखिए अगर तीन डबल बॉन्ड है तो, अगर थ्री डबल बॉन्ड्स हैं देखिए तो सीधे क्या जाएगा ट्राई इन, दो है तो डाई और तीन है तो ट्राई, ट्राई इन देखिए। और अगर ट्रिपल बॉन्ड है देखिए, अगर टू ट्रिपल बॉन्ड है या फिर थ्री ट्रिपल बॉन्ड्स हैं। देखिए तो यहाँ डाई इन है तो उधर क्या हो जाएगा, ट्राई डाई आइन, और देखिए ट्राई आइन, देखिए ये इस टाइप से हम मेंशन करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं बच्चे। देखो सी एच थ्री, देखिए कॉमन एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए C H two double bond C H single bond C H double bond C H two. देखिए ट्रिपल बॉन्ड का ले लेते हैं। देखिए C H triple bond C single bond C triple bond, देखिए सी एच। देखिए तो इसमें क्या आएगा, देखिए चार मेंबर का है, वन टू थ्री फोर। आप नेमिंग किधर से भी कर सकते हैं। देखिए वन टू थ्री फोर, ये इधर से नेम करेंगे तो बात एक ही है। देखिए वन टू थ्री फोर, देखिए तो हम देखते हैं क्या है। देखिए चार मेंबर का, तो देखिए ब्यूट ब्यूटा, देखिए देखिए वन कॉमा थ्री, देखिए वन पर डबल बॉन्ड है और थ्री पर डबल बॉन्ड है, वन कॉमा थ्री क्या है, ब्यूटा ईन है। देखिए तो दो डाई ईन बच्चों, देखिए ये ब्यूटा वन थ्री डाई ईन। वैसे देखिए यहाँ वन टू थ्री, वन और थ्री पर है देखिए, और कितना मेंबर है, फोर मेंबर, तो हम कहते हैं ब्यूटा, और देखिए वन थ्री डाई आइन बच्चों, देखिए आइन आइन, देखिए ये डाइन। देखिए यहाँ एक बात जरूर ध्यान रखनी है आपको, याद रखना। देखिए बच्चों इसमें हमने क्या करा है, ए ऐड कर दिया, देखिए ए दिख रहा होगा आपको। वैसे फाइव मिनट का ब्यूट है, तो हमने पीछे पढ़ा भी था जब हमने एल्केन्स का डिस्कस किया था आईयूपीएसी। अगर ये वाला जो प्राइमरी सफिक्स है वो देखिए कॉन्सोनेंट से डी से स्टार्ट, देखिए यहाँ क्या डी से स्टार्ट है, मतलब वोवल्स के स्टार्ट नहीं है, ये किससे स्टार्ट है, कॉन्सोनेंट से स्टार्ट। देखिए कॉन्सोनेंट से, तो जो वर्ड रूट के लास्ट में क्या आता है, ए ऐड कर देते हैं। देखिए हमने क्या ऐड करा, ए ऐड कर दिया। देखिए ये ये क्या करा इसमें ऐड कर दिया बच्चों, ये ध्यान रखना आपको, ऐड कर दिया। देखिए तभी क्या कहा हमने, क्या है ब्यूटा वन थ्री डाई इन, और ये ब्यूटा वन थ्री डाई आइन, ये आपको याद रखना है। ये तब होता है जब एक से अधिक डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड हो। तो बच्चों हम जो नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे वाले जो स्पेशल रूल्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। Thank you.